आइए दोस्तों, आज हम आपको हैवी pant ki cutting और स्टिचिंग दोनों बताएंगे। इसके लिए ये नाप देख लें, ये पैंतीस इंच लंबाई है, तिरपन इंच इसकी कमर है, सत्तावन इंच इसकी हिप है, साढ़े तेरह इंच मोरी है और चौंतीस इंच थाई तैयार है ये। तो इसको किस तरीके से काटेंगे ये नाप हम रख लेते हैं इसलिए सामने अपने। और ये हमने कपड़ा पहले ही प्रेस लगा रखा है, तो इसको इस तरीके से देखिए खोलेंगे। ये जो कन्नी वाला हिस्सा है इसको मैं अपनी साइड से रखूँगा और बंद वाला हिस्सा है जो दूसरी साइड से रखूँगा उधर। और ये हल्की सी कहीं पे प्रेस, ये देखिए लगाने में ये थोड़ी सी वो गई थी, तो इसको भी मैं प्रेस अभी गर्म है मेरी तो मैं इसको साफ़ कर लेता हूँ। ये देखिए इस तरीके से, ये देखिए इसको पहले कन्नी को इस तरीके से मिला के बिल्कुल ये यहाँ से देखिए सीधा रख लें, क्योंकि ये तिरछा रखेंगे तो फिर काटने में थोड़ी सी दिक्कत होती है। ये देखिए ये सेफ फट्टी और सीधी वाली फट्टी, ये दोनों की हमें ज़रूरत पड़ती है इसमें। ये सीधा वाला सीधी वाली फट्टी से ये निशान लगाएंगे ऊपर इस तरीके से। और ये इसकी लंबाई है पैंतीस इंच, तो एक इंच हमारा सवा इंच जो लास्टिक पड़ेगी तो पौना इंच हम ये निकाल देंगे ऊपर इस तरीके से। तो ये पैंतीस इंच का देखिए ये निशान लगाएंगे यहाँ पे, ये हमारी पैंतीस इंच तैयार निशान ये हो गया। उसके बाद में इसकी हिप जो है सत्तावन इंच है, तो इसका चौथाई जो है सत्तावन इंच का चौथाई हो जाएगा सत्तावन इंच का आपका साढ़े चौदह इंच, साढ़े चौदह में एक आध सूत कम ही होगा, तो साढ़े चौदह इंच और प्लस इसमें एक इंच करेंगे हम तो साढ़े पंद्रह इंच हम ये आसन का निशान लगाएंगे। और ये निशान जो है ये देखिए इस तरीके से सीधा कर लेंगे और सीधा एक ये जो नीचे वाला निशान है इसको भी हम सीधा कर लेंगे। और नीचे मोरी में जो फोल्ड करेंगे ये हम तीन इंच का फोल्ड के लिए कपड़ा हम एक्स्ट्रा इधर से लेंगे, तो ये भी हम निशान इस तरीके से ये लगा लेंगे। लगाने के बाद में हमारे पास सबसे पहली चीज़ ये है, हमारे पास थाई है, थाई तैयार है चौंतीस इंच। तो चौंतीस इंच का जो है हमें ये देखिए इस तरीके से लगाएंगे। ये इसमें थाई का जो हिस्सा जो लगता है वो दो उसमें आता है, चौथाई का नहीं लगता है, क्योंकि देखिए सत्रह दूनी चौंतीस इंच ये हमारा एक तरफ का जो फ्रंट का पल्ला हो गया ये तैयार हो गया। जो हमारा मार्जिन जो आता है वो हम बैक में से लेते हैं। तो इस तरीके से ये सत्रह इंच पे ये निशान लगाया हमने। फिर इसी तरीके से ये सत्रह इंच पे ये वाला निशान लगाएंगे। निशान लगाने के बाद में इसका आधा हम करेंगे, सत्रह इंच का आधा हो जाएगा साढ़े आठ इंच, इस तरीके से साढ़े आठ इंच हो जाएगा। तो हमारी मोरी जो है वो साढ़े तेरह इंच है। ये देखिए साढ़े तेरह इंच की, ये हम पौने चार इंच इस तरीके से ये निशान लगाएंगे और पौने चार इंच हमारे ये, सॉरी पौने चार इंच नहीं आएगा, ये आएगा हमारा सवा तीन इंच और सवा तीन इंच, ये साढ़े छः हो जाएगा। तो सवा तीन इंच और एक सूत हम इधर आगे निशान लगाएंगे और सवा तीन इंच और एक सूत इधर लगाएंगे, तो पौने सात इंच हमें लगाना है साढ़े तेरह का। तो मैं उस समय गलत बोल रहा था आपसे। ये देखिए, ये फिर जो सेफ फट्टी है हमारी, इसको हम इस तरीके से, ये जो सेफ वाली फट्टी होती है, ये हैवी pant है, तो इसको जो हम इस तरीके से नहीं काट सकते कि ये स्ट्रेट हो जाए। जितनी इसकी गुलाई आएगी यहाँ से उतनी अच्छी आएगी ये। तो इसको इस तरीके से, ये देखिए, ये गुलाई करके और ये यहाँ से थोड़ा सा इसको राउंड कर देंगे ये, ताकि हम जब बोरी फोल्ड करें तो सही तरीके से ये बैठ जाए। और ये जो यहाँ का आसन का जो है, क्योंकि ये हैवी pant है, इसको हम सवा दो इंच लगाएंगे इस तरीके से। और ये वाला निशान जो है, ये देखिए, क्योंकि इसकी सत्तावन इंच जो हिप है ना, उसके कारण इसका आसन भी बड़ा कटेगा, क्योंकि ये बहुत ही ज़्यादा हैवी है। इससे भी ज़्यादा हैवी हैवी होती हैं पैंटें, मगर ये मेरे पास अभी हैवी pant यही आई थी, तो मैंने कि आपको भी ये चीज़ बता दूं। ये देखिए, इसको हम इस तरीके से ये निशान लगाएंगे और ये यहाँ से इसको राउंड कर देंगे ताकि हमें फोल्ड करने में आसानी रहे। अब हमें जो ऊपर आ जाए, क्योंकि हम सबसे पहले क्या करेंगे, इस पर इसकी जो कमर है तिरपन इंच हम ये लिख देंगे। और हमें ये फ्रंट जो है ये डाउन करना है। फ्रंट हमें कितना डाउन करना है, फ्रंट तकरीबन हमें डेढ़ से पौने दो इंच कम से कम करना है डाउन इस तरीके से। ये देखिए, ये सीधी वाली फट्टी है, इससे हम ये निशान लगाएंगे। ये डाउन करने का मेन मकसद ये होता है कि जब हम यहाँ इतनी हैवी जो पैंटें होती हैं तो ये जगह जो होता है ये मांस ज़्यादा होता है, तो अगर इसको हम स्ट्रेट काट देंगे तो ये यहाँ पे फोल्ड होने लगेगी, क्योंकि pant यहाँ पे इसी तरीके से स्क्वायर में बनती है, तो इसको इसीलिए डाउन करते हैं। तो ये देखिए, मैं इसको इस तरीके से ये फ्रंट को ये काटता हूँ और ये इस तरीके से।
ये देखिए इस तरीके से यहाँ पे लाके और इसको रोक के और इसको हल्का सा ऐसे राउंड कर दें। फिर ये वाला जो पीस है इसको यहाँ से इस तरीके से काट देंगे। और ये जो पट्टी है इसको हम अभी नहीं काटेंगे, इसको हम बाद में काटेंगे बैक के साथ में, क्योंकि इसको ना काटने का वजह क्या है वो मैं आपको आज बता देता हूँ। ये देखिए ये जो कन्नी वाला हिस्सा है ये मैं अपनी तरफ और ये बंद वाला सामने की साइड इस तरीके से रख के ये देखिए हम यहाँ से जो इसका तकरीबन ये तीन से चार इंच एक्स्ट्रा करके ये रखेंगे। ये देखिए इस तरीके से और ये इस तरीके से। देखिए इसको काटने के बाद में क्या होता है वो मैं आपको आज बता देता हूँ। इसको काटने के बाद में ये होता है कि हमें यहाँ निशान लगाना पड़ता है कि ये सेंटर लगा लेते हैं, इसका सेंटर आएगा, उसके बाद में आधी उधर बिछा देते हैं, आधी इधर बिछा देते हैं। तो आप इसको ना काटें और जैसे कपड़ा आप रखें इसको बिल्कुल सिंपल तरीके से ऐसे बिठा लेंगे तो आपका ये सेंटर बिल्कुल भी ऑड नहीं होगा। अब जब आप कटिंग करेंगे तो ये चारों पल्ले एक साथ में काट देंगे तो आपका सेंटर बिल्कुल सही आ जाएगा, ऑड बिल्कुल भी नहीं होगा। ये देखिए ये वाला निशान इस तरीके से लगाएंगे और ये नीचे के और डेढ़ इंच यहाँ पे हम मार्जिन के लिए, और थाई पे जो लेते हैं वो दो इंच। इन दोनों निशानों को इस तरीके से ये देखिए और ये ऐसे राउंड कर देंगे। राउंड करने के बाद में अब जो बैक है, बैक का सबसे बड़ा मसला होता है क्योंकि इतनी बड़ी जो ये पैंटें होती हैं इसमें जो हिप का जो फ़र्क होता है ना, इसमें बैक का बहुत बड़ा वो होता है। तो ये देखिए सबसे पहले जो हमने ये डेढ़ इंच डाउन करा था, डेढ़ पौने दो इंच, तो इसको हम इस तरीके से निशान लगाएंगे और लगाने के बाद में ये हमारा सीधा निशान हो जाएगा। सीधे निशान के बाद में ये चार इंच हम इस तरीके से देखिए चार इंच ये उठाएंगे। चार इंच उठाने के बाद में जो ये सेप वाली फट्टी है इसको इस तरीके से हम यहाँ से ये देखिए इस तरीके से ये निशान लगाएंगे। तो ये टोटल जो है इससे फ्रंट से छः इंच बड़ी होगी बैक, जबकि ये हमारे हमने डेढ़ पौने दो इंच ये गिराया था। तो हमारी ये वैसे बैक हमारी उठाने का जो है ये चार ही इंच उठा रहे हैं, क्योंकि इसको उठाएंगे तो जो उठने बैठने में कई बार आसन इधर बैंड खींचने पड़ती है, यहाँ से नीचे हो जाती है, फिर ऊपर चढ़ानी पड़ती है। अगर इसको आप उठा के रखेंगे तो आपकी pant बैठी रहेगी, आपको उठाना नहीं पड़ेगा इधर उधर कि बार बार खींच रहे हैं। और बाकी आप जिस तरीके से ये लूजिंग डालते हैं उसी तरीके से आप इसमें जो भी है दस इंच बारह इंच की जो भी ये कपड़ा लेते हैं वो आप नॉर्मल जैसे सब में निशान लगाते हैं लास्टिक के लिए, आप उसी तरीके से ये ये वाला निशान लगा लें। ये देखिए इस तरीके से, और ये गुलाई करके, तो ये देखिए इसको इस तरीके से ये काटेंगे और ये इस तरीके से। ये देखिए काटने के बाद में बैक की कुछ इस तरीके से शेप आएगी। फिर हम इसको देखिए यहाँ से नीचे से इस तरीके से देखिए ये अलग कर लेंगे। और ये जो साइड वाली पट्टी है जो मैं काटने के लिए आपको बता रहा था, अब देखिए अब इसको आराम से आप ये चारों पल्ले इस तरीके से देखिए काट लें। अब इसमें आपका सेंटर आउट होगा ही नहीं, क्योंकि कपड़ा जितना यहाँ पे है ना ही दूसरे वाले उसमें आया है। कई बार कटिंग पहले कर देते हैं ना तो हो जाता है, क्योंकि हम लोग भी कर देते हैं, तो वो मैंने के अलावा आपको ये बता दूं। ये देखिए इस तरीके से, और इसमें हम ये इस तरीके से देखिए हम कटिंग करेंगे। तो ये देखिए ये हमारी कटिंग बिल्कुल तैयार हो गई है। अब इसको हम चलते हैं कि किस तरीके से इसको बनाएंगे, इसके लिए चलते हैं चलिए मशीन पर। ये देखिए दोस्तों, इसमें मैं एक पॉकेट लगाऊंगा। तो ये मैंने पॉकेट काट ली है। पॉकेट लगाने का देखिए सबसे आसान तरीका ये मैं बताता हूँ। इस तरीके से अगर pant काटेंगे तो जिस पे निशान होता है एक पॉकेट इसके अंदर ही लगेगी। ये देखिए कई लोग दूसरे हाथ से काटते हैं तो उनको ज़रा फिर देखना पड़ता है, उनका दूसरे हाथ से लगाना पड़ेगा उधर उस साइड से। अगर जिस तरीके से मैंने आपको बताई है तो ऊपर वाले पल्ले जिस पे निशान होता है उसी पल्ले पे ही आप निशान लगा लें। मैंने ऊपर से ये हैवी साइज़ है तो ढाई इंच छोड़ दिए, दो इंच तैयार हो जाएगी। और ये साढ़े छः इंच की इसकी मुंह रखा है मैंने इस तरीके से। देखिए ये यहाँ पे पक्का करके, और ये देखिए, और यहाँ पे लाके पक्का करके ये सिलाई इस तरीके से उतार के और यहाँ पे कट लगाएंगे। इस तरीके से। और ये कट लगाने के बाद में इसको इस तरीके से सीधा करके और ये नखून से ऐसे करके बिठा देंगे। ये देखिए ऐसे करके।
और ये एक पैर की सिलाई यहाँ पर लगाएंगे। तो एक पैर की सिलाई लगाने के लिए इसको इस तरीके से लगाएंगे ताकि ज्वाइंट नहीं आएगा। ये देखिए ऐसे करके जितनी चौड़ी सिलाई आपको लगानी है आप इस तरीके से लगाएं। ये देखिए, और ये यहाँ पे ला के उतार देंगे ऐसे करके। ये वाला धागा फिर काट दें इसको इस तरीके से। देखिए ऐसे करके सीधी तरफ से ही जैसे रखा है ऐसे ये सिलाई लगाएंगे। देखिए मैं ये डिटेल में आपको बता रहा हूँ कि पॉकेट किस तरीके से लगती है, नहीं तो आप लोग लगा लेते हैं, मुझे इतनी बताने की ज़रूरत नहीं थी, मगर मैंने फिर भी सोचा लाओ ये डिटेल में बता ही दूँ आपको। ये देखिए इस तरीके से ये पूरी सिलाई लगाने के बाद में फिर एंड में आके ये इसको इस तरीके से देखिए पकड़ेंगे पॉकेट को, और ये भी यहाँ पे भी। तो ये ऊपर की साइड में जो हमने ये डाउन करा है तो ये यहाँ पे इतनी निकलेगी, तो इसको निकलने दें ताकि ऐसे करके ना करें, ऐसे करके करेंगे फिर झोल पड़ जाएगा। यहाँ से सिलाई लगाएं ऐसे करके, ये देखिए इस तरीके से, और यहाँ पे इसको ऐसे पक्का कर दें और ये सिलाई उतार दें। ये देखिए ये बिल्कुल यहाँ पे पक्का इसलिए कराया ताकि ये हाथ पड़ता है ना इसमें, तो यहाँ पे मजबूत रहेगा। फिर इसको इस तरीके से देखिए ये पकड़ के ये देख लें, ये कपड़ा बिल्कुल बराबर आए, झोल नहीं आना चाहिए। इसको भी ऐसे करके यहाँ पर लाके इसको पक्का कर लें और पक्का करके इस तरीके से अब ये इसको सही तरीके से रख लें ऐसे बिल्कुल पॉकेट को, कहीं पे झोल नहीं आना चाहिए इस तरीके से। ये देखिए जितनी ऊपर निकल रही है इसको निकलने दें। ये तो है कि इसमें चारों तरफ लास्टिक है तो इसमें प्लेट नहीं डालनी है, अगर लास्टिक ना हो तो हमें प्लेट डालनी होती है, तो उसके तरीके से ही हमें रखना पड़ता है। ये देखिए अब इसको ऐसे करके ऊपर की साइड से ये सिलाई लगाएंगे पक्की करके, और ये पीछे हाथ रख लेंगे ऐसे करके देखिए। और इस जगह पे तो ज़रूर रखें क्योंकि ये यहाँ पे औरेब हो जाती है, तो इसलिए सिलाई चटकने का डर रहता है। देखिए इस तरीके से। और ये बैक का पल्ला भी हम इसी तरीके से उठा के और ऊपर की साइड से ही ये देखिए ऐसे ये एक सिलाई लगा ली। इसी तरीके से हम इस पर ये दूसरी सिलाई लगाएंगे यहाँ तक लाके, फिर इसको ऐसे खींच लेंगे। ये देखिए देखिए यहाँ पे इस तरीके से खींच के ये दोनों कट मार लें, ये धागे जो हैं इनको काट दें। काटने के बाद में ये देखिए ये बैक है, इस बैक को हम इस तरीके से उठा के देखिए ये सीधा रखेंगे, ये ज्वाइंट जो है नीचे की साइड जाएगा, इस तरीके से सीधा रखेंगे। और ये फ्रंट वाला पल्ला है, इसको इस तरीके से लेंगे, ये जो ज्वाइंट वाला हिस्सा है ये ऊपर आएगा, फ्रंट का ऊपर आएगा, बैक का नीचे जाएगा। ये दोनों ऐसे आपस में ऐसे मिला देंगे ऐसे करके। और ये देखिए यहाँ से ऐसे करके सिलाई लगाएंगे और लाके जो हमने यहाँ पे ये पक्का कर रखा था यहाँ पे हल्की सी और पक्का कर देंगे ऐसे करके, ताकि ये हाथ उठ डालने में यहाँ से जल्दी से उधड़े नहीं, मजबूत रहे। इस तरीके से देखिए ऐसे करके ये, ये देखिए ये इसी तरीके से ये पूरी सिलाई लगा लूँगा और दूसरी वाली सिलाई लगा के फिर किस तरीके से हम लास्टिक के लिए कपड़ा लगाएंगे वो आपको बताते हैं। ये देखिए ये मैंने दोनों साइडें लगाने के बाद में इसको मैंने नापा, ये इकतीस इंच है जिसमें हमें लास्टिक लगानी है तो हमें कपड़ा काटना है। देखिए इकतीस इंच, तो ये हमने कपड़ा इकतीस इंच काटने के, के बाद में, और ये इसकी चौड़ाई है चार इंच में एक सूत कम, जो कि हमें सवा इंच की इलास्टिक है तो वो लगानी है तो आ जाएगी ये। तो इकतीस इंच ये हमने सिलाई लगा के देखिए तैयार कर ली है। तो ये तैयार करके इस तरीके से ये देखिए ये हम यहाँ से रखेंगे ऐसे, इसको अंदर की साइड से ऊपर की साइड लगाएंगे इलास्टिक को, ऐसे कपड़े को देखिए ऐसे, ये एक पैर की मदद से ऐसे, ये देखिए इस तरीके से ऐसे करके, ये देखिए इसी तरीके से ये मैं पूरी सिलाई लगा लूँगा और लगाने के बाद में लास्टिक किस तरीके से लगाएंगे वो मैं आपको बताता हूँ। ये देखिए ये मैंने इस तरीके से ये पूरा ये सिलाई लगा ली है और लगाने के बाद में ये मैंने लास्टिक काट के और इस तरीके से ज्वाइंट कर लिया था। लास्टिक मैंने काटी है इसकी छियालीस इंच, क्योंकि ये तिरपन इंच कमर है इसकी, तो मैंने इसको सात इंच कम करके डाली है ये लास्टिक, क्योंकि ये हैवी साइज़ होते हैं ना, इसके अंदर एक दो इंच टाइट करके ही डालना चाहिए। ये देखिए इसको इस तरीके से जो ये राउंड वाला हिस्सा है इसको हम ऊपर की साइड रखेंगे ऐसे, और ये देखिए इस तरीके से जो हमारी लास्टिक है उससे एक सूत एक्स्ट्रा करके हमें बेल्ट जो है वो फोल्ड करना है इस तरीके से। ये देखिए ये ऐसे करके ऐसे करके देखिए, क्योंकि एक सूत एक्स्ट्रा करके अगर हम ये फोल्ड करेंगे तो हमारी जो लास्टिक है ना वो सिलाई में नहीं दबेगी। तो इसी तरीके से आप फोल्ड करें। ये देखिए, ये इस तरीके से, ये देखिए इसी तरीके से मैं ये पूरी सिलाई लगा लूँगा और सिलाई लगाने के बाद में फिर मैं आपको देखूँ। ये देखिए, ये मैंने पूरी सिलाई लगा ली है। सिलाई लगाने के बाद में इसमें हम बीच में एक सिलाई लगाएंगे, इसलिए ताकि ये फोल्ड ना हो जाए इलास्टिक, क्योंकि ये मुड़ जाती है ना। तो ये सिलाई जो है हम कच्ची वाली लगाएंगे, थोड़ी बड़ी करके लगाएं क्योंकि इलास्टिक पे होती है। इस तरीके से ये देखिए, इस तरीके से। ये देखिए, ये हमारी इलास्टिक के ऊपर सिलाई हमारी लग के। अब हमें इसकी गिदरी जोड़नी है और गिदरी जोड़ने से पहले हमें इसका मोरी फोल्ड करनी है। ये तो मोरी फोल्ड करके और गिदरी जोड़ के फाइनल लुक आपको दिखाता हूँ। ये देखिए दोस्तों, ये इसका फाइनल लुक है। ये देखिए, मोरी वोरी फोल्ड करके मैंने बड़ी फिनिशिंग से, ये एकदम कहीं पे भी झोल नहीं आई है। और अब मैं आपको एक चीज़ जो दिखाने वाला हूँ वो ये है, ये देखिए, इसको इस तरीके से आप रखेंगे ये, तो इसका आसन जो है ये बैक का, ये देखिए मैं नाप के बताता हूँ, ये साढ़े पाँच इंच बैक उठी हुई है। तो जब ये वो पहनेंगे तो ये हिप ज़्यादा होती है, तो पहनने के बाद में जब उठने बैठने में ना अगर ये बैक हम नहीं उठाते तो ये बार बार नीचे खिसक जाती है। तो इसको हमें बार बार क्या है पकड़ के ऊपर यूँ करके pant को पकड़ के ऊपर करना पड़ता है। अब ये हमने उठा दी है तो ये आराम से आप उठेंगे बैठेंगे फिर भी ये अपनी जगह ही रहेगा। ये देखिए, ये इस तरीके से आप हैवी लुक में आप ये बना सकते हैं जो हैवी साइज है। तो इस तरीके से ये देखिए, ये इसकी फाइनल लुक है। और वीडियो आपको कैसी लगी लाइक करें और Subscribe करें और Share करना ना भूलें। Thank you for watching.